आज के वीडियो में हम महत्वपूर्ण महासागरीय गर्तों के बारे में जानेंगे। तो स्वागत है आपका Examination 27 में। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप किए बिना स्टोरी को ध्यान से सुनिएगा, शुरू से लेके एंड तक स्टोरी को ध्यान से सुनिएगा। आप भूल जाइए थोड़ी देर कि आपको कुछ याद करना है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे तीन लोगों के बारे में हो रही है, प्रशांत, अटल और पूर्वी। ये तीन लोगों के बारे में बात हो रही है यहाँ पे, प्रशांत, अटल और पूर्वी। तो देखिए स्टोरी यह है, प्रशांत मेरी नामक यान से टोंगा गया, मंडे को नाव से वापस आया। साथ में अटल व रमेश पूरी रोटी को रुक रुक कर खाते रहे। पूर्वी हिंदी में सोलह को सूडा कहती है। स्टोरी को अच्छे से पढ़िए। प्रशांत मेरी नामक यान से टोंगा गया, मंडे को नाव से वापस आया। साथ में अटल व रमेश पूरी रोटी को रुक रुक कर खाते रहे। पूर्वी हिंदी में सोलह को सूडा कहती। दोस्तों, वीडियो के एंड में एक टेस्ट लगाया हुआ है, उसका आंसर जरूर दीजिएगा कमेंट में। तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो देखिए स्टोरी ये है, आगे देखिए प्रशांत, प्रशांत से क्या बन गया, प्रशांत महासागर बन गया। मेरी नामक यान, तो नामक को छोड़ दिए, मेरी और यान, मेरी और यान मिलकर क्या बनाते हैं, मेरियाना। से टोंगा, टोंगा है, टोंगा बन गया। और मंडे, मंडे और नाव मिलकर मिडनाव बनाते हैं। मंडे और नाव मिलकर क्या बन गया, मिडनाव। तो देखिए प्रशांत महासागर में कौन कौन सी करते हैं, मेरियाना, टोंगा और मिडनाव। अब देखिए अटल, अटल से क्या बन गया, अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर में कौन कौन सी करती है, देखिए रमेश से बन गया रोमेश, और पूरी रोटी से प्यूरेटी, क्या बन गया, प्यूरोटी। रुको, रुको से रिको बन गया। तो देखिए पूरी रोटी से प्यूरिटो बन गया और रूक से रिको बन गया। तो अटलांटिक महासागर में कौन कौन सी करते हैं, अटलांटिक महासागर में है रोमेश, रोमेश, प्यूरिटो रिको, प्यूरिटो रिको, ये दो करते अटलांटिक महासागर में। अब आगे देखिए पूर्वी हिंद महासागर, पूर्वी हिंद महासागर में कौन कौन सी करते हैं, सिर्फ एक ही करते हैं यहाँ, सूडा, सूडा नाम की करता है। तो आगे देखिए ये देखिए प्रशांत, प्रशांत से बन गया प्रशांत महासागर, प्रशांत से बन गया प्रशांत महासागर। ध्यान दीजिए, मेरी और यान, मेरी और यान मिलकर क्या बन गया? मेरियाना। टोंगा से टोंगा बन गया और मिड और नाव दोनों बन, दोनों मिलकर क्या बन गया? मिडनाओ। तो देखिए प्रशांत महासागर में तीन करते हैं, मेरियाना, टोंगा, मिडनाओ। और देखिए फिर अटलांटिक, अटल से बन गया अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर में तीन दो करते हैं, रमेश, रमेश से बन गया रोमेश, रोमेश और पूरी रोटी, पूरी रोटी से बन गया प्यूरिटो और रुक से बन गया रिको, प्यूरिटो रिको। तो अटलांटिक महासागर में कितनी करते हैं? दो करते हैं, एक है रोमेश और एक है प्यूरिटो रिको। अब पूर्वी हिंद महासागर, तो ये देखिए पूर्वी हिंद महासागर, पूर्वी से बन गया पूर्वी और हिंदी से हिंद महासागर, हिंदी से हिंद महासागर, पूर्वी हिंद महासागर। तो देखिए पूर्वी हिंद महासागर, तो यहाँ पे एक ही गर्त है सूडा नाम की। तो देखिए रिवीजन कर लेते हैं। प्रशांत महासागर में तीन गर्तें हैं, मेरियाना, टोंगा और मिडनाओ। तो प्रशांत मेरी नामक यान से टोंगा गया, मंडे को नाव से आया। तो फिर अटलांटिक महासागर में दो गर्तें हैं, रोमेश, प्यूरिटो रिको। तो देखिए साथ में अटल और रमेश पूरी रोटी को रुक रुक कर खाते रहे। हिंद महासागर में एक गर्त है सूडा, तो और पूर्वी हिंदी में सोलह को सूडा कहती है। तो ये स्टोरी को छोटी सी स्टोरी है, इसे याद कर लीजिए और सरल है, छोटी और सरल स्टोरी है। देखिए इस स्टोरी को याद कर लीजिए। प्रशांत मेरी नामक यान से, प्रशांत मेरी नामक यान से टोंगा गया, मंडे को नाव से वापस आया। तो यहाँ से इतनी स्टोरी में से क्या मिल जाएगा हमें? प्रशांत महासागर की गर्तों के बारे में पता चल जाता है। फिर साथ में अटल व रमेश पूरी रोटी को रुक रुक कर खाते रहे। तो इतने में हमें अटलांटिक महासागर की गर्तों के बारे में पता चल जाता है। और पूर्वी हिंदी में सोलह को सूडा कहती है, तो हमें पूर्वी हिंद महासागर की गर्तों का पता चल जाता है। इस छोटी सी स्टोरी से, सरल स्टोरी है, याद रह जाएगी, आप आपको पूरी गर्तों के नाम याद रह जाएंगे। तो देखिए दोस्तों ये तीन चार क्वेश्चंस हैं, इनका आंसर कमेंट में दीजिए। पहला है मेरियाना गर्त किस महासागर में है, इसे बताइएगा। हिंद, दूसरा क्वेश्चन, हिंद महासागर में कौन कौन सी गर्तें हैं, प्रशांत महासागर में कौन कौन सी तीन गर्तें हैं और अटलांटिक महासागर में कौन सी गर्त है। तो इसे का जवाब कमेंट में ज़रूर दीजिए।
दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह की ट्रिक्स के लिए। लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा।